Welcome back दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करेंगे 2022 की एक फिल्म जिसका नाम है good luck to you Leo Grande. Film की शुरुआत नैन्सी से होती है जो एक 60 साल की औरत है। नैन्सी ने होटल में एक रूम बुक किया है और वहां उसने एक लड़के को मिलने बुलाया है जिसका नाम Leo Grande है। उसी समय लियो एक कैफे में कॉफी पी रहा है और उसके बाद वो नैन्सी से मिलने के लिए निकलता है। जब लियो नैन्सी से मिलता है तो वो नैन्सी की थोड़ी तारीफ करता है ताकि नैन्सी खुश हो जाए, पर जब लियो को लगता है कि नैन्सी घबराई हुई है तो वो नैन्सी को शराब पीने को देता है और नैन्सी से थोड़ी बात करता है। नैन्सी अपने उम्र को लेकर अच्छा महसूस नहीं कर रही है और ये बात वो लियो को बार-बार याद दिला रही है, पर लियो को ये बात बिल्कुल अजीब नहीं लग रही है क्योंकि वो ज्यादा उम्र की औरतों से मिलता रहता है। नैन्सी एक शांत, सुशील और अच्छे तमीज वाली औरत है जो एक स्कूल टीचर है। नैन्सी अपनी पूरी जिंदगी एक बहुत अच्छी माँ और पत्नी रही है, पर दो साल पहले उसके पति की मौत हो गई है और नैन्सी के बच्चे अपना अलग जीवन जीने लगे हैं। उसके बाद जब नैन्सी रिटायर होती है तो उसे पता लगता है कि उसकी आधी से ज्यादा जिंदगी खत्म हो चुकी है, पर आज तक वो बेड पे मजे नहीं ले पाई है। तो इसलिए रूम बुक करने और एक लड़के को मिलने के लिए बुलाने के बाद नैन्सी को ये उम्मीद है कि वो अब बेड पे मजे ले पाएगी जो उसने बस किताबों में पढ़ा है। पर लियो से बात करने में नैन्सी को शर्मिंदगी महसूस हो रही है क्योंकि उस समय नैन्सी जो काम कर रही है वो नैन्सी को बहुत गंदा और बुरा लग रहा है। पर साथ ही नैन्सी नहीं चाहती कि वो दोनों बस बात ही करते रहे, बल्कि नैन्सी चाहती है कि वो अपना काम जल्दी से जल्दी शुरू करे और उस जवान लड़के के शरीर के मजे ले। लियो को भी काम की शुरुआत करने में कोई ऐतराज नहीं है, तो इसलिए लियो नैन्सी को किस कर लेता है नैन्सी को हल्का महसूस करवाने के लिए और उसके डर को दूर करने के लिए। नैन्सी इस बात से डरी हुई है कि वो किसी लड़के के फीलिंग्स को जगा नहीं पाती है और इसलिए वो लियो से बोलती है कि लियो को फीलिंग्स जगाने के लिए दवाई ले लेनी चाहिए, पर लियो को विश्वास है कि वो दवाई के बिना भी सब कर सकता है। उसके बाद जब नैन्सी को पता लगता है कि मजे लेने को वो टाल नहीं सकती तो वो दौड़ के बाथरूम में चली जाती है मुंह हाथ धोने और कपड़े बदलने के लिए। दूसरी तरफ रूम में लियो अपने कपड़े उतारता है और आराम से बैठ जाता है। नैन्सी बहुत देर तक बाहर नहीं आती है तो लियो कुछ खाने का सोचता है और तभी उसे एक चॉकलेट मिलती है। थोड़ी देर बाद नैन्सी रूम में आती है पर चॉकलेट की महक उसे बुरी लगती है, इसलिए नैन्सी को लगता है कि लियो को ब्रश करने की जरूरत है। थोड़ी देर बाद लियो को पता लग जाता है कि परेशानी चॉकलेट नहीं है बल्कि खुद नैन्सी है। मजे लेने से डरते हुए नैन्सी अपना मन बदल लेती है और पैसे देने के लिए तैयार हो जाती है। कुछ करने से पहले लियो नैन्सी को चिंता न करने को बोलता है क्योंकि नैन्सी का डिसीजन ऐसा वैसा नहीं है बल्कि एक सोचा समझा डिसीजन है। तीस से नैन्सी का उसके पति के साथ मजे लेना बोरिंग रहा है और ये अब आखिरी मौका है सब कुछ बदलने का। उसके बाद दोनों चादर के अंदर लेट जाते हैं और एक दूसरे को अच्छे से जानने लगते हैं। नैन्सी समझ जाती है कि लियो बेवकूफ नहीं है और पढ़ा लिखा है और इसलिए नैन्सी को समझ नहीं आ रहा है कि लियो ऐसा काम क्यों कर रहा है। लियो थोड़ा भी शर्मिंदा नहीं है क्योंकि ये सब वो करता रहता है और ये काम करने से लियो को लगता है कि किसी को उसकी जरूरत है। पर साथ ही लियो अपनी माँ को नहीं बता पाता कि वो क्या करता है और अपनी माँ से बोलता है कि वो जमीन से तेल निकालने का काम करता है। नैन्सी के दो बच्चे हैं, एक लापरवाह बेटी और एक जिम्मेदार बेटा जो यूनिवर्सिटी जाता है। नैन्सी को अपने बच्चे बोरिंग लगते हैं क्योंकि वो दोनों भी नैन्सी की तरह ही है। नैन्सी का मूड बनाने के लिए लियो सोचता है कि वो नैन्सी के पति के बर्ताव के बारे में जानेगा मज़े लेने से पहले। तब लियो को पता लगता है कि नैन्सी का पति उसका इकलौता साथी था और तीस सालों से वो नैन्सी के साथ एक ही तरीके से सेक्स करता था। हर बार सब एक जैसा ही होता था। नैन्सी को ये सब अच्छा नहीं लगता है और रोने लगती है और बताती है कि वो किसी लड़के को मज़े दे के खुश करना चाहती है और बदले में नैन्सी भी वही चाहती है। नैन्सी आगे बताती है कि जब वो जवान थी तब वो एक वेटर से मिली थी, इस उम्मीद से कि वो उसे खुश कर पाएगी, पर ऐसा नहीं हो पाया। थोड़ी देर बाद जब लियो ने देखा कि नैन्सी शांत हो गई है तो लियो ने नैन्सी को किस कर लिया और आगे का अपना काम किया। जब वो दोनों दूसरी बार मिलते हैं तो नैन्सी और भी घुल मिल जाती है। नैन्सी को अब लियो से कोई शर्मिंदगी नहीं है और नैन्सी लियो से बहुत आराम से बात कर रही है। उसके बाद जैसे कि नैन्सी एक टीचर रह चुकी है तो टीचर वाली आदत तो रहेगी ही और इसलिए नैन्सी ने पाँच चीजों की लिस्ट बनाई है और नैन्सी वो लिस्ट के सभी चीजों को जल्दी से जल्दी करना चाहती है। तो नैन्सी ने सबसे पहली और मुश्किल चीज से शुरुआत की, पर लियो ने देखा कि नैन्सी अभी भी घबराई है तो लियो ने नैन्सी से ना घबराने को कहा और ज्यादा ना सोचने को बोला। उसके बाद नैन्सी को लगा कि बहुत नन्स को नैन्सी से ज्यादा तजुर्बा है और इसलिए वो अपने घुटनों के बल बैठने के लिए तैयार हो गई लियो को मजा देने के लिए। उसके बाद नैन्सी लियो के बेल्ट को धीरे धीरे खोलने लगी, पर नैन्सी फिर डर गई ये सोच के कि वो लियो को वो मजा नहीं दे पाएगी। फिर लियो नैन्सी से बोलता है कि अगर नैन्सी ऐसा नहीं करेगी तो उसे मजा नहीं मिल पाएगा। तभी अचानक वो मूड खराब हो जाता है एक कॉल की वजह से जो नैन्सी की बेटी का था। नैन्सी की बेटी को अचानक एक परेशानी आ गई है और वो नैन्सी से बात करना चाहती है सही राय के लिए। उसके बाद जब नैन्सी अपनी बेटी से बात कर लेती है तब नैन्सी फिर से अपने अधूरे काम को करने के लिए तैयार हो जाती है, पर लियो नैन्सी से साथ में डांस करने को बोलता है ताकि नैन्सी को अच्छा लगे। डांस करते करते नैन्सी बहुत मगन हो जाती है और उसकी शर्मिंदगी खत्म हो जाती है। थोड़ी देर बाद फिर नैन्सी की बेटी का कॉल आता है और इसकी वजह से वो रोमांटिक सीन बिगड़ जाता है, पर नैन्सी थक चुकी है और कॉल नहीं उठाना चाहती है। तभी लियो मजाक में बोलता है कि वो कॉल उठा के बोलेगा कि उसकी माँ का मुँह अभी किसी और काम में लगा हुआ है, पर नैन्सी ऐसा करने से मना करती है और अपनी बेटी से बात करती है और बात करने के बाद फिर से अपने घुटनों के बल बैठ जाती है और वापस से सब शुरू करने को बोलती है। तो लियो अपना समय लेता है और नैन्सी को मसाज के लिए पूछता है। तो नैन्सी लियो के पास बैठ जाती है और उसके शरीर को महसूस करने लगती है और ऐसा करने पे नैन्सी से रहा नहीं जाता और वो लियो से उसकी शर्ट को उतारने को बोलती है। जब वो लियो के शरीर को देखती है तो वह घबरा जाती है क्योंकि उसने आज तक ऐसा शरीर नहीं देखा है। नैन्सी थोड़ा अजीब भी महसूस करने लगती है क्योंकि नैन्सी को खुद का शरीर पसंद नहीं है। तो लियो नैन्सी को आईने के सामने ले जाता है और नैन्सी को खुद से प्यार करना सिखाता है जैसी वो है।
नैन्सी को अच्छा महसूस करवाने के लिए लियो नैन्सी से रोल प्ले के लिए बोलता है, पर नैन्सी को ये आइडिया अच्छा नहीं लगता है और इसी बात पे वो रोने लगती है और लियो के पैंट को उतारने से मना कर देती है। तो लियो अपने दूसरे क्लाइंट के बारे में बताते हुए नैन्सी को अच्छा महसूस करवाने की कोशिश करता है और इससे नैन्सी आसानी से चीजों को करने लगती है। उसके बाद जब वो दोनों तीसरी बार मिले हैं तो नैन्सी और अच्छे से बर्ताव करती है और लियो के किस का मजा उठाती है। नैन्सी को अभी भी वो मजा नहीं मिल पा रहा है और वो नाटक नहीं करना चाहती है। उसके बाद नैन्सी अपने लिस्ट की दूसरी चीज बताती है और वो चीज ये होती है कि वो लियो को और भी अच्छे से जानना चाहती है, पर लियो बोलता है कि उसे नहीं पसंद कि उसकी जिंदगी में कोई इतनी दखल अंदाजी करे। तो नैन्सी बोलती है कि उसने लियो के असली नाम का पता लगा लिया है इंटरनेट पे ढूंढने के बाद। ये सुनते ही लियो बहुत गुस्सा हो जाता है और वहाँ से जाने लगता है और बोलता है कि वो अब कभी नैन्सी से नहीं मिलना चाहता है और वो इस रूम में दोबारा नहीं आएगा। ये सुन के नैन्सी को बुरा लग जाता है और वो लियो से माफी मांगती है क्योंकि नैन्सी बस लियो के और पास आना चाहती है और बोलती है कि वो भी अपना असली नाम बता सकती है अगर लियो चाहे तो, पर लियो को उसकी बात सुनने में कोई दिलचस्पी नहीं है। तब लियो फिर नैन्सी को बताता है कि जब वो जवान था तब वो और उसके स्कूल स्टूडेंट्स की पार्टी थी और तभी लियो की माँ ने उसे सेक्स करते पकड़ लिया था और तभी से लियो की माँ ने उसे छोड़ दिया और अब वो अपनी माँ के लिए मर चुका है। उसके बाद से लियो ने अपना घर छोड़ दिया और खुद के लिए कॉल बॉय की नौकरी करने लगा। लियो ने बताया कि उसका असली नाम कॉनर है जो हमेशा के लिए मर चुका है और ये बोल के लियो रूम से चला जाता है। पर एक मिनट के बाद लियो वापस रूम में आता है अपने फोन को ढूंढते हुए, पर उसे अपना फोन नहीं मिलता है। फोन ना मिलने पे लियो गुस्से में आ जाता है और रूम की चीजों को तोड़ने लगता है। थोड़ी देर बाद लियो को अपना फोन कुर्सी के नीचे मिल जाता है और वो नैन्सी को अलविदा बोल के वहाँ से चला जाता है, ये वादा करते हुए कि वो नैन्सी के पैसे लौटा देगा। उसके बाद नैन्सी चौथी बार फिर से लियो को कॉफी पे बुलाती है और लियो का इंतजार करने लगती है। तभी अचानक नैन्सी देखती है कि उसकी एक स्टूडेंट जिसका नाम बेकी है वो उस कैफे की वेट्रेस है। तो अजीब ना लगने की वजह से नैन्सी बेकी से बोलती है कि वो एक कस्टमर का इंतजार कर रही है जिसे वो अपनी कार बेचेगी। थोड़ी देर बाद लियो आता है तो नैन्सी उससे माफी मांगती है और मिलने के लिए शुक्रिया बोलती है। नैन्सी लियो से बोलती है कि उसने अपनी फ्रेंड को भी लियो के बारे में बताया है। नैन्सी पे विश्वास करते हुए लियो भी अपने बारे में कुछ कुछ बताता है और अपनी गलतियों के बारे में भी बताता है। उसके बाद नैन्सी बेकी को बुलाती है और बता देती है कि लियो कोई कस्टमर नहीं है बल्कि एक बहुत अच्छा लड़का है जिससे नैन्सी एक महीने से मिल रही है। नैन्सी ये भी बताती है कि नैन्सी रूम बुक करती है और लियो के साथ वहाँ मजे करती है। अब नैन्सी खुल के जीना सीख गई है। उसके बाद नैन्सी बेकी से दिमाग से सोचने को बोलती है और अपने अंदर की इच्छा को छुपाने से मना करती है। नैन्सी बेकी से बोलती है कि मजे लेना कोई बुरी चीज नहीं है बल्कि एक चमत्कार है जिसका सबको आनंद लेना चाहिए। उसके बाद कैफे से निकलने के बाद लियो और नैन्सी फिर से होटल के रूम में जाते हैं मजे लेने के लिए। अच्छे से मजे लेने के बाद दोनों आराम करने का सोचते हैं। लियो के नंगे शरीर को देख के नैन्सी खुद के शरीर को छूने लगती है और इस तरह उसे पहली बार मजा मिलता है। सब कुछ खत्म होने के बाद उन दोनों को पता लगता है कि ये उन दोनों की आखिरी मुलाकात है। नैन्सी को पता लग गया है कि उसे क्या चाहिए और वो अच्छे से मजे भी ले पाई है और इसलिए वो लियो को अलविदा बोल देती है। अब नैन्सी रूम में अकेली है और अपने आप को आईने में देख रही है और पहली बार उसे अपने आप में कोई गलती नहीं दिख रही है और अब उसे कोई डर भी नहीं है। इस फिल्म से हम ये भी सीखते हैं कि आप जैसे भी हो खुद को वैसे ही स्वीकार करना ही सबसे बड़ी खुशी है। और इसी के साथ ये फिल्म यही खत्म होती है। अगर आपको ये फिल्म पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड सर्कल में शेयर जरूर कीजिए। साथ ही इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। And thank you for watching.